हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel. तो अगर आप KTM की एक एडवेंचर बाइक लेने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। इस वीडियो में फुल डिटेल में रिव्यू करने वाला हूं इस बाइक का, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों ये सामने का व्यू है जो कि काफ़ी प्यारे लुक में और काफ़ी प्यारे कलर में आती है। इस सामने का वाइजर दिया गया है जो कि प्लेन है और बीच में थोड़ा सा ब्लैक है जो कि काफ़ी खूबसूरत लगता है। और ये हेडलाइट दी गई है जिसमें हेलोजन बल्ब का प्रयोग किया गया है। बगल में डीआरएल मिल जाती जिसमें एलईडी बल्ब मिलते हैं और इंडिकेटर में भी एलईडी बल्ब ही मिलते हैं। और यहाँ पर नंबर प्लेट ऑप्शन मिल जाता है जो कि KTM बाइकों में इंडिकेटर आते हैं वो ही इसमें दिए गए हैं। और टायर साइज की बात करें तो काफ़ी बड़े टायर दिए गए हैं जिनके व्हील साइज दिए गए हैं चार सौ बयासी पॉइंट सिक्स एम एम के व्हील साइज हैं और व्हील लुक कुछ अट्रैक्टिव लगता है देखने में। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर मिल जाता है और ट्यूबलेस टायर दिए गए हैं दोस्तों। सस्पेंशन भी डब्ल्यू पी के दिए गए हैं जो कि नीचे साइड मिलते हैं और एम आर एफ की ब्रांड के टायर हैं ये। टायर साइज की बात करें दोस्तों तो सौ बाई नब्बे उन्नीस इंच के टायर दिए गए हैं जो कि काफ़ी हैवी टायर हैं। ऑफ रोडिंग में आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं। और ब्रेक साइज की बात करें तो 320 एम एम का सुपर मोटो एबीएस चेन के साथ ब्रेक दिया गया है जो कि कंट्रोल में काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर रेगुलेटर मिल जाता है जिससे आपकी बाइक गर्म नहीं होगी। और यहाँ पर एफ आई टेक्नोलॉजी जो कि फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम और नीचे इंजन काउबिल दिया गया है जिससे आप ऑफ रोडिंग करते हैं तो इंजन वगैरह नहीं टकराता है। ये ऑफ रोडिंग या बर्फ वगैरह में कहीं पर भी ले जा सकते हैं। अब इंजन सीसी के बारे में बात करें तो 248 सीसी का इंजन दिया गया है। Single cylinder liquid cooled FI technology के साथ इंजन मिलता है दोस्तों इस बाइक में। और यहाँ पर सिक्स स्पीड गियरबॉक्स मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं। क्विक शिफ्टर के साथ गियर दिए गए हैं। और यहाँ पर फुटरेस्ट मिल जाता है जो कि काफ़ी हाई क्वालिटी का फुटरेस्ट यूज किया गया है। और नीचे साइड स्टैंड दी गई है जिसमें कट ऑफ फीचर्स मिल जाता है। मेन स्टैंड मिलती नहीं है दोस्तों इसमें, ओनली सिंगल साइड स्टैंड मिलती है। और ये चैन दी गई है, खुली चैन है, आपको दो चार पाँच सौ किलोमीटर चलाकर क्लीन करना होगा। और यहाँ पर ये फुटरेस्ट पीछे के प्लेन के लिए, और जो सस्पेंशन दिया गया है पीछे का वो सिंगल सस्पेंशन मिलता है दोस्तों जो कि एडजस्टेबल दिया गया है। मोनोसॉस का सस्पेंशन, और पीछे का टायर है। पीछे के व्हील साइज की बात करें तो 431.8 एम एम का पीछे का व्हील दिया गया है। और पीछे के ब्रेक साइज की बात करें तो 230 एम एम का सुपर मोटो एबीएस चैन के साथ पीछे भी ब्रेक दिया गया है। तो काफ़ी अच्छी कंट्रोलिंग रहती है इस बाइक की। और ये हिमालयन में या कहीं पर भी ऑफ रोडिंग में आप कहीं पर भी ले जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है इस बाइक में। और ये एग्जॉस्ट दिया गया है जो कि कंपनी फिटिंग है, काफ़ी बुलंद आवाज़ के साथ है और काफ़ी मस्कुलर बाइक है और डिज़ाइन में भी काफ़ी अच्छी बाइक है। इसे लॉन्ग राइडर ही चला सकते हैं, शॉर्ट राइडर को नहीं चला सकते हैं क्योंकि काफ़ी ऊंची बाइक है। और ये पीछे का ब्रेक पैडल दिया गया है। अब दोस्तों इंजन पावर के बारे में और बात कर लेते हैं इस बाइक के। तो पावर दी गई है 30 पीएस की पावर जनरेट करती है 9000 आरपीएम पर, और जो इसका मैक्सिमम टॉर्क है वो है 24 एनएम का जनरेट करती है 7500 आरपीएम पर। तो इस बाइक में पावर और टॉर्क काफ़ी अच्छा मिल जाता है 250 सीसी के हिसाब से, और काफ़ी मस्कुलर डिज़ाइन में बाइक दी गई है। ऐसी बाइक है कि आप कहीं पर भी ले जा सकते हो। काफ़ी प्यारा कलर है दोस्तों इस बाइक का। अब मैं आपको पीछे साइड से दिखाता हूँ। तो ये पीछे का लुक है और काफ़ी हाइट में ऊंची दी गई है, और ये टेन लाइट दी गई है जिसमें एलईडी बल्ब के प्रयोग किए गए हैं और इंडिकेटर में भी एलईडी बल्ब के ही प्रयोग किए गए हैं। यहाँ पर नंबर प्लेट ऑप्शन मिल जाता है और नीचे रिफ्लेक्टर दिया गया है। दोस्तों अगर आप एक एडवेंचर बाइक की लेने की सोच रहे हैं तो इस बाइक को खरीद सकते हैं, जो कि काफ़ी कम प्राइस में मिल जाती है। और ये पीछे के ग्रेवल दिए गए हैं जिससे पीछे का प्लेन बैठता है तो पकड़कर बैठ सकता है, सपोर्ट के लिए काफ़ी अच्छे हैं। और सीट की बात करें तो काफ़ी लॉन्ग सीट दी गई है, दो लोग आसानी से बैठ सकते हैं और काफ़ी कंफर्टेबल फील करेंगे। लॉन्ग ड्राइव में कहीं पर भी जा सकते हैं। काफ़ी बड़ी सीट दी गई है और काफ़ी कंफर्टेबल सीट दी गई है। और माइलेज के बारे में बात करें दोस्तों तो कंपनी ने इसका माइलेज 38 के एम पी एल का दिया है, तो माइलेज भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। और जो फ्यूल टैंक के पैड हैं वो काफ़ी दूर तक लगाए गए हैं, जिससे बाइक की और भी खूबसूरती बढ़ जाती है। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो 14.5 लीटर की दी गई है, तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी मिल जाती है और एक अच्छा खासा माइलेज भी मिल जाता है दोस्तों आपको इस बाइक में। अब मैं आपको इस बाइक की की दिखाता हूं। तो एक की दी गई है, एक ही स्विच दिया गया है, आपको यहीं से हैंडल लॉकिंग भी हो जाएगी। और ये मीटर बार दिया गया है, फुल डिजिटल मीटर मिलता है इसमें, जो कि एलईडी के साथ मिलता है और काफ़ी मस्कुलर डिजाइन के साथ मिलता है। इसमें ब्लूटूथ नेविगेशन वगैरह और फ़ोन भी यहाँ पे शो करेगा, जैसे आपके फ़ोन पर कोई नोटिफिकेशन आती है तो यहाँ डिस्प्ले पर शो करेगा। अब मैं दोस्तों आपको इसका हैंडल बार दिखाता हूँ। तो ये हैंडल बार दिया गया है जिसमें मल्टी क्लच दिया गया है, तो काफ़ी अच्छा क्लच है। और ये पासिंग स्विच, ये अप डाउन लाइट स्विच और नीचे इंडिकेटर स्विच और सबसे नीचे हॉर्न स्विच। और इस तरफ के हैंडल बार पे इंजन कट ऑफ स्विच और नीचे सेल्फ बटन और ये आगे का ब्रेक लीवर। ओनली इसमें सेल्फ ऑप्शन मिलता है, किक ऑप्शन नहीं मिलता है। और ये मिरर दिए गए हैं, काफ़ी हाई क्वालिटी के मिरर मिलते हैं, जो कि काफ़ी प्यारी बाइक लगती है और काफ़ी प्यारे मिरर हैं, तो बाइक की लुक और भी बढ़ा देते हैं। अब इसके प्राइस के बारे में बात कर लें तो एक्स शोरूम प्राइस दी गई है दो लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ नौ रुपये और ऑन रोड प्राइस लगभग आपको दो लाख नब्बे हज़ार रुपये की मिल जाएगी। ये जो प्राइस मैंने बताई है ये यूपी झांसी की बताई है। आरटीओ ऑफिस की वजह से थोड़ा बहुत ऑन रोड प्राइस में ऊपर देखने को मिल जाता है। और डाउन पेमेंट के बारे में बात करें तो कम से कम आप इस बाइक में साठ हज़ार रुपये डाउन पेमेंट देकर और इस बाइक को अपने घर ले जा सकते हैं और अपने सपनों को साकार कर सकते हैं इस बाइक के थ्रू। अब दोस्तों इसके डायमेंशन के बारे में और बात कर लेते हैं तो ग्राउंड क्लियरेंस दी गई है 200 mm की और सैडल हाइट दी गई है 855 mm की और व्हील बेस दिया गया है 1430 mm का। तो सैडल हाइट जो है जो काफ़ी ऊंची दी गई है दोस्तों। एक लॉन्ग राइडर ही चला सकता है, शॉर्ट राइडर को थोड़ी दिक्कत आएगी चलाने में। और जो इसका वेट है दोस्तों वो है 177 केजी का, तो काफ़ी अच्छा वेट भी मिल जाता है दोस्तों इस बाइक में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करें Like और चैनल को करें हमारे Subscribe, क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसे ही वीडियो देखने को मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ Subscribe my channel.